Hello friends, welcome to Vidya ki janani. आज हम लोग संस्कृत के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न सुनेंगे और सुनते सुनते आपसे बहुत आसानी से बनने लगेंगे। और अगर आपको यह ऑडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और इस ऑडियो से आपके पाँच से दस क्वेश्चन बन जाएंगे किसी भी प्रतियोगी परीक्षा में। वैसे TGT में भी पूछे जाते हैं और TET में भी। तो आप इसको इसके बिल्कुल नहीं करिएगा, पूरा ज़रूर सुनिएगा और सुनते सुनते आपसे बहुत आसानी से बनने लगेंगे। महाकवि माघ का उपनाम है। महाकवि माघ का उपनाम है घंटा माघ। घंटा माघ महाकवि का उपनाम है। शिशुपाल वध में सर्ग है बीस सर्ग। शिशुपाल वध जो ये महाकाव्य है ये बीस सर्गों का है। शिशुपाल वध किस विधा का ग्रंथ है? तो महाकाव्य। शिशुकाल शिशुपाल वध महाकाव्य है और इसमें बीस सर्ग है। शिशुपाल वध में बीस सर्ग है, बीस सर्गों का ये शिशुपाल वध है और इसमें ये महाकाव्य है। शिशुपाल वधम का जो प्रतिनायक है वो कौन है? तो शिशुपाल है। शिशुपाल वध का जो नायक है, प्रतिनायक है, वह है शिशुपाल। शिशुपाल वध का प्रमुख रस है वीर रस। शिशुपाल वध का प्रमुख रस है वीर रस। माघ के पिता का नाम है दत्तक सर्वाश्रय। माघ के पिता का क्या नाम है? तो दत्तक सर्वाश्रय। माघ के पिता का नाम है दत्तक सर्वाश्रय। माघ का जन्म स्थान है भीनमाल। माघ का जो जन्म स्थान है, जहाँ माघ जन्मे थे, उनका जो जन्मस्थली है वह है भीनमाल। भीनमाल में माघ का जन्म हुआ था। शिशुपाल वध निबद्ध है सर्गों में। शिशुपाल वध जो निबद्ध है वह सर्गों में निबद्ध है। शिशुपाल वधम में श्लोक है सोलह सौ पचास। शिशुपाल वधम में श्लोक है सोलह सौ पचास। सोलह सौ पचास श्लोक शिशुपाल वध में है। महाकवि माघ का समय है ये छः सौ पचहत्तर ईस्वी के लगभग। महाकवि माघ का समय है छः सौ पचहत्तर ईस्वी के लगभग। शिशुपाल वधम का नाटक है, नायक है कृष्ण। शिशुपाल वधम के जो नायक हैं वो है कृष्ण। शिशुपाल वधम के मंगलाचरण का प्रारंभ हुआ है श्री शब्द से। शिशुपाल वध के मंगलाचरण का जो प्रारंभ हुआ है वह श्री शब्द से हुआ है। शिशुपाल वधम के प्रथम सर्ग में वर्णन है नारद के आगमन का। जो नारद का आगमन होता है वह प्रथम सर्ग में वर्णन है। शिशुपाल वधम का प्रथम सर्ग श्लोक संख्या है पचहत्तर। प्रथम सर्ग में कितनी श्लोक है? तो पचहत्तर श्लोक है। शिशुपाल वधम के प्रथम सर्ग में कितने श्लोक हैं? तो पचहत्तर श्लोक हैं। शिशुपाल वधम के मंगलाचरण में वर्णन है कृष्ण का। जो शिशुपाल वधम के मंगलाचरण है उसमें किसका वर्णन है? तो श्री कृष्ण का। नारद के हाथ में स्थित है बीड़ा। नारद के हाथ में क्या स्थित है? तो बीड़ा स्थित है।
शिशुपाल बधम के प्रथम सर्ग में श्लोक में छंद है, जो प्रथम सर्ग का श्लोक में छंद है वह है वंशस्थ छंद। वंशस्थ छंद शिशुपाल बधम के प्रथम सर्ग में जो श्लोक है उसमें वंशस्थ छंद है। नारद के पिता ब्रह्मा है। नारद के जो पिता हैं वह ब्रह्मा है। नारद किसका संदेश लेकर कृष्ण के पास आते हैं? तो इंद्र का। इंद्र का संदेश लेके नारद कृष्ण के पास आते हैं। दिति के पुत्र का नाम है हिरण्यकश्यप। दिति के पुत्र का नाम है हिरण्यकश्यप। हिरण्यकश्यप के पिता का नाम है दिति और दिति के पुत्र का नाम है हिरण्यकश्यप। हिरण्यकश्यप को किसने मारा? कृष्ण ने मारा। हिरण्यकश्यप को किसने मारा? तो कृष्ण ने मारा। हिरण्यकश्यप के पूर्व जन्म किसका अवतार लिया? तो रावण का। हिरण्यकश्यप ने पूर्व जन्म में किसका अवतार लिया? तो रावण का अवतार लिया। शिशुपाल बधम में किस रस का परिपाक हुआ है? तो वीर रस का परिपाक हुआ है। शिशुपाल बधम में किस रस का परिपाक हुआ है? तो वीर रस का परिपाक हुआ है। शिशुपाल बधम का नायक है श्री कृष्ण। शिशुपाल बधम की जो नायक है वह श्री कृष्ण है। शिशुपाल बधम उद्धृत है महाभारत सभा पर्व से। जो महाभारत के सभा पर्व से शिशुपाल बधम उद्धृत है। शिशुपाल बधम रचना है घंटा माघ की। शिशुपाल बधम रचना किसकी है? घंटा माघ की है। महाकवि माघ अनुगामी थे भारवी के। महाकवि माघ अनुगामी किसके थे? तो वो भारवी के थे। द्वारिकाधीश हैं श्री कृष्ण। द्वारिकाधीश किसको कहा जाता है? तो श्री कृष्ण जी को कहा जाता है। श्री कृष्ण के राजप्रसाद के आग, में आगमन होता है देवऋषि नारद का। श्री कृष्ण के राजप्रसाद में आगमन किसका होता है? तो देवऋषि नारद का होता है। शिशुपाल पर चढ़ाई की बात करते हैं बलराम। शिशुपाल पर चढ़ाई की बाल बात कौन करते हैं? तो बलराम करते हैं। उद्धव जी किसकी बात का विरोध करते हैं? तो बलराम की बात का। उद्धव जी किसकी बात का विरोध करते हैं? तो बलराम का। शिशुपाल बधम में अंगीरस है वीर रस। तेजपुंज निकल कर किसमें समाहित हो जाता है? तो श्री कृष्ण में समाहित हो जाता है। जो तेजपुंज निकलता है वह किसमें समाहित हो जाता है? तो वह श्री कृष्ण में समाहित हो जाता है। अनुप्रास की योजना में माघ किसके जुड़वा भाई हैं? तो भारवी के। अनुप्रास की योजना में माघ किसके जुड़वा भाई हैं? तो किसके हैं? भारवी के। भारवी के जुड़वा भाई माघ हैं। भारवी के समान किसकी शैली है? माघ की। भारवी के समान किसकी शैली है? तो वह माघ की शैली है। एक पद में दकार का प्रयोग किया है माघ ने। एक पद में दकार का प्रयोग किसने किया है? तो माघ ने किया है। यज्ञ में किसकी अग्रिम पूजा होती है? तो श्री कृष्ण की। यज्ञ में किसकी पूजा होती है? यज्ञ में अग्रिम जो पूजा होती है वो किसकी होती है? तो श्री कृष्ण की होती है। शिशुपाल बधम में राजसूय यज्ञ का आयोजन करते हैं युधिष्ठिर। शिशुपाल बध में जो राजसूय यज्ञ का आयोजन करते हैं वो कौन करते हैं? तो युधिष्ठिर करते हैं। चंपू कहते हैं गदपद युक्त रचना को। चंपू किसे कहते हैं? तो चंपू जो गद्य पद्य रचना होती है, गद्य पद्य दोनों युक्त जो रचना होती है उसे चंपू कहते हैं। चंप प्रथम चंपू है नल चंपू। प्रथम चंपू है वह है नल चंपू। नल चंपू का दूसरा नाम है दमयंती कथा। नल चंपू की दूसरा नाम है दमयंती कथा। नल चंपू का दूसरा नाम क्या है? तो दमयंती कथा है। नल के पिता का नाम था वीरसेन। नल के पिता का क्या नाम था? वीरसेन नाम था। नल की चारित्रिक गुण है नीतिज्ञ। नल का जो चारित्रिक गुण है वह है नीतिज्ञ। नल के मंत्री का नाम था श्रुतशील। नल के मंत्री का नाम था श्रुतशील। नल के बिहार वन में कौन आ गया था? सूकर आ गया था। नल के बिहार वन में कौन आ गया था? सूकर आ गया था। नैषधीय चरितम की गणना किसमें की जाती है? तो बृहत्त्रयी के अंतर्गत की जाती है। जो नैषधीय चरितम की गणना की जाती है तो वह बृहत्त्रयी के अंतर्गत की जाती है। नैषधीय चरितम है महाकाव्य। नैषधीय चरितम निबद्ध है बाईस सर्गों में। नैषधीय चरितम के कवि हैं श्रीहर्ष। श्रीहर्ष की शैली है वैदर्भी। श्रीहर्ष की जो शैली है वह है वैदर्भी। इस ग्रंथ में प्रयुक्त प्रत्येक पद है श्लिष्ट। नैषधीय चरितम उद्धृत है महाभारत नलोपाख्यान से। नैषधीय चरितम उद्धृत है महाभारत के नलोपाख्यान से। नैषधीय चरितम का नायक है नल। नैषधीय चरितम के नायक है नल। नैषधीय चरितम की नायिका है दमयंती। भीम की राजधानी है विदर्भ। दमयंती के पिता का नाम है भीम। दमयंती के जो पिता हैं वो हैं भीम। दूत कार्य में कुशल था हंस। दूत कार्य में कौन कुशल था? तो हंस था। नैषधीय चरितम का नायक कैसा है? कुलीन। नैषधीय चरितम का जो नायक है वह है कुलीन। नैषधीय चरितम की नायिका है कुलीना। नैषधीय चरितम का नायक है कुलीन और नैषधीय चरितम की जो नायिका है वो है कुलीना। नैषधीय चरितम में कवि ने शिल्प विज्ञान के साथ किस विज्ञान का वर्णन किया है? तो प्राण विज्ञान का। जो शिल्प विज्ञान के साथ वर्णन किया है वह है प्राण विज्ञान का वर्णन किया है नैषधीय चरितम में कवि ने। नैषधीय चरितम में शाम सामुद्रिक शास्त्र के साथ वर्णन किया है तंत्र शास्त्र का। जो सामुद्रिक शास्त्र के साथ वर्णन किया है वो तंत्र शास्त्र का किया है। नैषधीय चरितम में प्रयुक्त छंद है उपजाति। नैषधीय चरितम में जो प्रयुक्त छंद है वह है उपजाति। कालिदास की नाट्यकृति है अभिज्ञान शाकुंतलम। कालिदास की जो नाट्यकृति है वह है अभिज्ञान शाकुंतलम। अभिज्ञान शाकुंतलम में अंकों की संख्या है सात। अभिज्ञान शाकुंतलम सात अंकों का नाटक है। शकुंतला का पालन पोषण हुआ था कण्व के आश्रम में। शकुंतला का जो पालन पोषण हुआ था वो कण्व के आश्रम में हुआ था।
अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक में गुण है प्रसाद। अभिज्ञान शाकुंतलम में जो नाटक में गुण है वह है प्रसाद गुण। शकुंतला पति के चिंतन में बैठी थी कुटिया के पास। शकुंतला जो पति के चिंतन में कहाँ बैठी थी? तो कुटिया के पास बैठी थी। शकुंतला की विदाई का वर्णन किस अंक में है? तो चतुर्थ अंक में है। शकुंतला की विदाई का वर्णन चतुर्थ अंक में है। शकुंतला राजा दुष्यंत पर किस कारण मोहित हो जाती है? तो वस्त्रों के कारण। शकुंतला राजा दुष्यंत के ऊपर मोहित हो जाती है वस्त्रों के कारण। मृग का पीछा करते हुए राजा दुष्यंत किसके आश्रम में पहुँचे? तो मारीच आश्रम में पहुँचे। मृग का पीछा करते हुए दुष्यंत मारीच के आश्रम में पहुँचे। दुष्यंत शकुंतला की किसकी रक्षा करते, करता है? तो भ्रमर से। दुष्यंत शकुंतला की किससे रक्षा करता है? तो भ्रमर से करता है। अभिज्ञान शाकुंतलम की नायिका है शकुंतला। अभिज्ञान शाकुंतलम में जो विदूषक है वो मांडव्य है। शकुंतला की विदाई के समय रेशमी वस्त्र दिए थे वृक्षों ने। शकुंतला की विदाई के समय रेशमी वस्त्र वृक्षों ने दिए थे। अभिज्ञान शाकुंतलम के नायक है दुष्यंत। अभिज्ञान शाकुंतलम के जो नायक हैं वो दुष्यंत है और नायिका शकुंतला है। शकुंतला को शाप दिया था दुर्वासा ने। शकुंतला को किसने शाप दिया था? तो दुर्वासा ने दिया था। शकुंतला की माता का नाम था मेनका। शकुंतला की माता का नाम था मेनका। शकुंतला के पुत्र का नाम था सर्वदमन। शकुंतला के पुत्र का नाम था सर्वदमन। शकुंतला की अंगूठी गिरी थी सची तीर्थ में। शकुंतला की अंगूठी गिरी थी सची तीर्थ में। दुष्यंत की मन स्थिति जानने के लिए मेनका ने अपनी किस सखी को भेजा था? तो सानुमति को भेजा था। दुष्यंत की मन स्थिति जानने के लिए मेनका को भेज, किस, मेनका ने अपनी किस सखी को भेजा था? तो सानुमति को भेजा था। अभिज्ञान शाकुंतलम में जो अंगी रस है वह श्रृंगार रस है। शकुंतला दुष्यंत का विवाह था गंधर्व। शकुंतला और दुष्यंत का जो विवाह हुआ था वह गंधर्व विवाह हुआ था। अभिज्ञान शाकुंतलम में किस अंक में विष्कम्भक समाप्त होता है? तो तृतीय अंक में विष्कम्भक समाप्त होता है। अभिज्ञान शाकुंतलम के किस अंक में विष्कम्भक समाप्त होता है? तो वह तृतीय अंक में समाप्त होता है। भूत बलि में पद में कौन सा समास है? भूत बलि पद में कौन सा समास है? तो भूत बलि पद में तत्पुरुष समास है। तेन में विभक्ति है तृतीया। तेन में कौन सी विभक्ति होती है? तो तृतीया विभक्ति होती है। आगत्य में प्रत्यय है लेप। आगत्य में कौन सा प्रत्यय है? तो लेप प्रत्यय है। बिभ्यति शब्द में मूल धातु एवं लकार है भी धातु और लट लकार। बिभ्यति शब्द में मूल धातु एवं लकार है भी धातु और लट लकार। भी धातु एवं लट लकार। भारतीय भाषाओं की जननी है संस्कृत। भाषी भारतीय भाषाओं की जो जननी है वह है संस्कृत। सबसे प्राचीन वेद है ऋग्वेद। सबसे प्राचीन वेद है ऋग्वेद।
शर्त प्रत्यय युक्त शब्द पद है पठन। शर्त प्रत्यय युक्त जो पद है वह है पठन। समुद्र शब्द का पर्यायवाची शब्द होता है रत्नाकर। समुद्र शब्द का पर्यायवाची है रत्नाकर। कक्षा शिक्षण में सबसे आवश्यक सामग्री कौन सी है? तो वह श्यामपट्ट है। श्याम छंदोबद्धता होती है पद्य पाठों में। छंदोबद्धता होती है पद्य पाठों में। पिता पितृ शब्द में किस विभक्ति एवं वचन का रूप है? तृतीय एक वचन। पित्रा पितृ शब्द का जो विभक्त किस विभक्ति का रूप है? जो पित्रा शब्द है वो किस विभक्ति का रूप है? तो पिता पितरम पित्रा पित्रे, यानी तृतीया एक वचन का है। तृतीया एक वचन का है। का शब्द का उच्चारण स्थान है कंठ। का शब्द का जो उच्चारण स्थान है वह है कंठ। इक्ष्वाकुवंशी राजाओं का निरूपण होता है रघुवंश में। जो इक्ष्वाकुवंशी राजाओं का निरूपण होता है वह किस काव्य में होता है? तो रघुवंश महाकाव्य में होता है। अष्टाध्यायी ग्रंथ संबंधित है व्याकरण से। अष्टाध्यायी जो ग्रंथ है वह संबंधित है व्याकरण से। महर्षि पाणिनि ने संस्कृत की वर्णमाला को विभाजित किया है चौदह खंडों में। महर्षि पाणिनि ने संस्कृत की वर्णमाला को विभाजित किया है चौदह खंडों में। ता वर्ग का उच्चारण स्थान है दंत। ता वर्ग का उच्चारण स्थान है दंत। दंत ऋतुलशा नाम दंत, ऋतुलशा नाम दंत, इसलिए ता वर्ग का उच्चारण स्थान है दंत। गम धातु लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप होता है गच्छतु, गच्छतु होता है। संस्कृत में भविष्य काल में के लिए प्रयोग किया जाता है लृट लकार। भविष्य काल के लिए प्रयोग होता है लृट लकार। अष्टाविंशति शब्द का अर्थ होता है अट्ठाईस। अष्टाविंशति शब्द का अर्थ होता है अट्ठाईस। पावक शब्द संधि विच्छेद होता है पौधन अकह, पौधन अकह। जगदीश में किस सूत्र से संधि हुई है? तो झलाम जशोवंते से। राम शब्द का तृतीया एक वचन का रूप होता है रामेण। दा धातु में क्त्वा प्रत्यय का योग करने पर होता है दत्वा। शाह पादेन खज्जः अस्ति, इस वाक्य में पादेन पादेन पद में तृतीया विभक्ति का विधायक सूत्र है वह कौन सा है? तो एनंग विकार है, एनांग विकार है। यह इस सूत्र से शाहपादेन खज्जः अस्ति में तृतीया विभक्ति हुई है। संस्कृत के प्रत्येक लकार में पुरुष होते हैं तीन। संस्कृत में प्रत्येक लकार में कितने पुरुष होते हैं? तो तीन पुरुष होते हैं। अभिधा के योग में विभक्ति प्रयुक्त होती है द्वितीया। अभिधा के अभिधा परता समय निक्षा हा प्रतियोगे द्वितीया।
अभितः के योग में कौन सी विभक्ति होती है? तो द्वितीय विभक्ति होती है। काव्य प्रकाश पुस्तक के रचयिता हैं आचार्य मम्मट। काव्य प्रकाश पुस्तक के रचयिता हैं आचार्य मम्मट। गत्यात्मक धातुओं के योग में विभक्ति होती है द्वितीय। गत्यात्मक धातुओं के योग में कौन सी विभक्ति होती है? तो द्वितीय विभक्ति होती है। छात्र उपविशत ये कृतवाच्य है। किरातार्जुनीयम में सर्ग है अठारह। किरातार्जुनीयम में कितने सर्ग हैं? तो अठारह सर्ग हैं। नाट्य नाट्यापाख्यानम पंचमम वेदम यह कथन है भरत मुनि का। नाट्यपाख्यानम पंचमम वेदम यह कथन किसका है? तो भरत मुनि का है। रुच्यार्थानाम प्रियमाण सूत्र में विभक्ति प्रयुक्त होती है तो चतुर्थी। चतुर्थी विभक्ति होती है, चतुर्थी होती है। रुच्यार्थाम प्रियमाणम सूत्र में विभक्ति कौन सी होती है? तो चतुर्थी होती है। रामः गच्छत में भाववाच होगा रामेण गम्यते। हितम मनोहारी च दुर्लभम वचः सूक्त किस ग्रंथ से है? तो किरातार्जुनीयम से। हितम मनोहारी च दुर्लभम वचः यह सूक्त किस ग्रंथ से ली गई है? तो किरातार्जुनीयम से ली गई है। अव्यय शब्द है सर्वदा। अव्यय शब्द है सर्वदा। अर्थ गौरव के लिए प्रसिद्ध है भारवी। अर्थ गौरव के लिए कौन प्रसिद्ध है? तो भारवी है। महान व्याकरणाचार्य पाणिनि ने संस्कृत की वर्णमाला को बांटा है चौदह खंडों में। वाक्य रसात्मक वाक्यम काव्यम कथम है आचार्य विश्वनाथ का। जो वाक्य रसात्मक काव्यम कथन है वह आचार्य विश्वनाथ का है। पंडित जगन्नाथ ने काव्य की परिभाषा दी है रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम। दूत वाक्यम कृति है भास की। दूत वाक्यम कृति किसकी है? तो भास की है। उमेश शब्द में किस सूत्र के अनुसार संधि है की गई है? तो आदगुण से उमेश में संधि की गई है। आदगुण सूत्र से संधि की गई है। पंचविंशति शब्द का हिंदी अर्थ होता है पच्चीस। पच्चीस हितोपदेश में संधि है गुण। हितोपदेश में संधि कौन सी है? तो गुण संधि है। भवभूति का समास है उत्तरामचरितम। भवभूत का संबंध है किससे? तो उत्तरामचरितम से। भवभूत पीताम्बर का विग्रह पीतम च तत् अंबरम। पीताम्बरम का संधि विग्रह है जो समास विग्रह है पीतम च तत् अंबरम। पीतम च तत् अंबरम पीताम्बरम का विग्रह है। राजपुरुष में समास है तत्पुरुष। राजपुत्र में समास है तत्पुरुष। राजपुत्र में समास है तत्पुरुष समास। चंद्रशेखर में समास है बहुव्रीहि। चंद्रशेखर में समास है बहुव्रीहि। निम्नांकित में निम्नांकित में द्विकर्मक धातु नहीं है मन। कृष, दंड, मथ, ये सब द्विकर्मक धातुएँ हैं, जबकि मन द्विकर्मक धातु नहीं है। छंदानुगत छंदानुगत शिक्षण प्रणाली है पद्य की। जो छंदानुगत प्रणाली होती है वह पद्य की होती है। छंदानुगत प्रणाली होती है वह पद्य की होती है। अभिता के योग में द्वितीया विभक्ति होती है। अभिता के योग, अभिता परतः समयानिक्षा हा प्रतियोगे द्वितीया विभक्ति होती है। भवभूत के अनुसार रस है करुण रस। भवभूत के अनुसार जो रस है वो करुण रस है। किसके श्राप से सीता अदृश्य हुई थी? तो भागीरथी के श्राप से सीता अदृश्य हुई थी। वशिष्ठ की पत्नी का नाम है अरुंधति। वशिष्ठ की पत्नी का नाम है अरुंधति। राम किस कोट के नायक हैं? तो धीरोदात्त। राम किस कोट के नायक है? धीरोदात्त। भवभूत के पिता का नाम है नीलकंठ। भवभूत के जो पिता है वह है नीलकंठ। पुत्तलिका का पर्याय बोधक है कठपुतली। पुत्तलिका का पर्याय बोधक है कठपुतली। पुत्तलिका को संस्कृत में संस्कृत में कठपुतली कहते हैं और संस्कृत में पुत्तलिका कहते हैं और हिंदी में उसे कठपुतली। हिंदी वर्ड है कठपुतली, जबकि संस्कृत वर्ड है पुत्तलिका। भवभूत के आश्रयदाता का नाम है यशोवर्मन। यशोवर्मन। भवभूत के आश्रयदाता का नाम है यशोवर्मन। राम कहाँ से लौटते हुए पंचवटी को जाते हैं? तो दंडारण्य शंबुक वध से। राम कहाँ से लौटते हुए पंचवटी को जाते हैं? तो दंडारण्य शंबुक वध से। वध करके वहाँ पंचवटी को वापस लौटते हैं। सीता के कान में लगे किस पल्लव को करिकलभ अपने दांतों से खींचता है? तो लवली लता को। सीता के कान में लगे किस पल्लव को करिकलभ अपने दांतों से खींचता है? तो लवली लता से। हाथी के बच्चे को सीता क्या खिलाकर बड़ा की थी? तो सल की पल्लव खिला के। हाथी के बच्चे को सीता क्या खिलाकर बड़ा की थी? तो पल्लव के बच्चों, क्या सल्लकी पल्लव को, सल्लकी पल्लव जो है उसको खिला के सीता उसके बच्चे को बड़ा की थी। शंख बजाया था, कौन कौन शंख किसने बजाया था ये आप सुन लीजिए और सारे शंखों से बनने वाले प्रश्न आपसे बहुत आसानी से बनने लगेंगे। जो पांच जन्य शंख था वो श्री कृष्ण का था। जो पांचजन्य शंख था वो श्री कृष्ण जी का था। देवदत्त अर्जुन के शंख का नाम था। जो देवदत्त था वह अर्जुन के शंख का नाम था।
और पौंड्र शब्द, पौंड्र शंख का नाम भीम के शंख का था, पौंड्र नाम था भीम के शंख का। अनंत विजय नाम था युधिष्ठिर के शंख का। सुघोष, सुढो, सुघोष नकुल के शंख का नाम था और मणिपुष्पक सहदेव की, मणिपुष्पक सहदेव की। एक बार फिर से सुनिए। पांचजन्य श्री कृष्ण, देवदत्त अर्जुन, पौंड्र भीम, अनंत विजय युधिष्ठिर, सुघोष नकुल, मणिपुष्पक सहदेव। पांचजन्य ये शंख का नाम और श्री कृष्ण जी जो बजाए थे, देवदत्त अर्जुन, पौंड्र भीम, अनंत अनंत विजय युधिष्ठिर, सुघोष नकुल, मणिपुष्पक सहदेव। इस तरह शंख से बनने वाले सारे प्रश्न आपको आसानी से बनने लगेंगे। प्रत्यय तीन प्रकार के होते हैं। जो संस्कृत में प्रत्यय होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। प्रकृति के स्वभाव जो स्वरूप है, जो प्रकृति के स्वरूप है वह है नौ। पुरुष का लक्षण है विवेकी। पुरुष का क्या लक्षण होता है? वह विवेकी होता है। पंच महाभूत उत्पन्न होता है पंच तन मात्राएँ में। प्रकृति का लक्षण है त्रिगुणात्मक। पाणिनि के मत में वधु शब्द की संज्ञा नदी है। पाणिनि के मत में जो वधु शब्द की संज्ञा है वह है नदी। नख भिन्न का अलौकिक विग्रह नखेन भिन्नतः। गौरी में डीप प्रत्यय है, गौरी में डीप प्रत्यय है। सूर्य में टाप प्रत्यय है। और हरेओ में संधि नियम है इंगांग बंदान दपि। अहंकार में उत्पन्न होता है खोड़ खोड़ खोड़शक गढ़। जो अहंकार में उत्पन्न होता है वह है खोडक गढ़। प्रत्यय वर्ग में कुल चार भेद हैं, कारण के तीन भेद हैं। प्रत्यय सर्ग में कुल चार भेद होते हैं, कारण के तीन भेद हैं। अपादान ग्रहण सत्कार का कारण है। जो अपादान ग्रहण है वह सत्कार्यवाद का कारण है। दीर्घ स्वर है आ ई उ ए ऐ ओ औ। आ ई उ ए ऐ ओ औ। बड़ा सा तालु शब्द है, तालु से बोला जाता है। पटकिरवा सा मूर्धा से बोला जाता है और जो छोटा सा होता है वह दंत से बोला जाता है। बड़ा सा तालु से, पटकिरवा सा मूर्धा से और छोटा जो सा होता है वह दंत से बोला जाता है। इदम का तृतीया विभक्ति एक वचन का रूप होगा अनया। इदम का तृतीया विभक्ति एक वचन का रूप होगा अनया। चुकंदर का संस्कृत शब्द है कच्छ भेद है। चुकंदर को संस्कृत में कहते हैं कच्छ भेद है। अहन लंग लकार का प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप है। अहन लंग लकार का प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप है। गुण संधि में ए का जिक्र नहीं होता है। जो गुण संधि होता है उसमें ए का ए का अय नहीं प्रयुक्त होता है।
आगमन विधि एक वैज्ञानिक विधि है। आगमन विधि जो होती है वह वैज्ञानिक विधि होती है। कृकलासह का अर्थ है गिरगिट। कृकलासह का अर्थ होता है गिरगिट। कृकलासह का जो अर्थ होता है वह होता है गिरगिट। फ्रेंड्स, ये रहे संस्कृत के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। और अगर आपको यह ऑडियो पसंद आए, इससे आपके प्रश्न आसान लगने लगे तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और मिलते हैं नेक्स्ट ऑडियो में।